हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज की इस वीडियो में हमारे पास है यूपी board class 12 के हिंदी के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स। जी हाँ, 2022-23 के लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में 100% आएंगे। 16 फरवरी को जो आपका सामान्य हिंदी का पेपर होगा, 16 या 17 फरवरी को जो तारीख को भी होगा 2022-23 में, उस तारीख को इसमें से मैं बता दे रहा हूँ आपका 70 नंबर फिक्स कर लीजिएगा। 70 नंबर, जी हाँ दोस्तों, 100 में 70 नंबर कंफर्म है, 100% आएगा। आगे के 10 नंबर का कोई नहीं बता सकता, लेकिन मैं उस पर एक इंपॉर्टेंट वीडियो बना दूंगा, तो वहां से आप देख के इसे जरूर से क्लियर कर लीजिएगा। 10 नंबर ये, और फिलहाल मैं 70 नंबर का ये पूरा टॉपिक आज यहाँ पे क्लियर करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना देर किए और समझते हैं। सबसे पहला है, पहला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, कह रहा है पहला क्वेश्चन गद्य के प्रमुख पाठ। गद्य के प्रमुख पाठ यहाँ पे हमें कौन कौन से पाठ पढ़ लेने हैं जिसमें से हमारे गद्य के फंस जाएं। तो पहला है राष्ट्र का स्वरूप आपको पढ़ लेना है, अशोक के फूल पढ़ लेना, भाषा और आधुनिकता। गारंटी है 100%, कोई भी सेट सातों सेट में से कोई सा सेट उठा लीजिएगा, अगर इन तीन पार्ट से बाहर कोई सा भी एक पैसेज आ गया ना तो बताना, ठीक है। गद्य के लेखक का जीवन परिचय, जीवन परिचय आपको गद्य के लेखक का, तो यहाँ पे एपीजे अब्दुल कलाम जी का पढ़ लेना है, रेड्डी जी का पढ़ लेना है, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का, वासुदेव शरण अग्रवाल का। इन तीनों में से 100% फंस जाएगा, 100% मैं बता रहा हूँ। फिर है गद्य पद्य के प्रमुख पाठ कौन कौन से पढ़ने हैं, श्रद्धा मनु पढ़ लेना है, पवन दूतिका पढ़ लेना है, गीत पढ़ लेना है, नौका बिहार, बापू के प्रति अभिनव मनुष्य, ये चार पांच पाठ आपको पढ़ लेने होंगे। क्योंकि इन्हीं चार पाठ पाठ में से लगभग हर साल फंस जाता। पिछली बार अभिनव मनुष्य से फंसा हुआ था कि बहुत सारे लोगों के में बापू के प्रति से आया था, तो इस प्रकार आपका फंस जाएगा, 100% गारंटी है। फिर पद्य के प्रमुख कवियों का जीवन परिचय जो आपको पढ़ना है, जयशंकर प्रसाद, महादेव वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर और मैथिली शरण गुप्त। इन चारों का अगर आप पढ़ लेते हैं ना तो गारंटी है 100% इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। फिर कथा साहित्य में आपको क्या पढ़ना है, यानी कहानी वाले में पंचलाइट पढ़ लेनी है, बहादुर पढ़ लेना, सिर्फ सारांश पढ़ लिया बस, पंचलाइट बहादुर, क्योंकि तीन कहानी शायद आपके कोर्स में पढ़नी है, एक पंचलाइट, बहादुर और ध्रुव यात्रा। तो ध्रुव यात्रा दोनों में से कोई अथवा में रहता ही है तो कोई एक सा फंस जाएगा, ये तो 100% है। फिर खंड काव्य पूछा है, खंड काव्य में आपको क्या क्या पढ़ना है, हर्षवर्धन नायक का पढ़ लेना, चरिचित्रण मतलब जो भी आपके हो नायक और नायिका का चरिचित्रण, और यहाँ पे राज्यवर्धन मतलब उस जैसे यहाँ पे मेरे जिले का जो है मैंने वो लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो जिन लोगों को यहाँ पे हाँ ये पढ़ना है हर्षवर्धन वाला, उन लोगों के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो राज्यवर्धन का चरिचित्रण पढ़ लेना, इसी प्रकार आप नायक नायिका का चरिचित्रण पढ़ लीजिए, बस आ जाएगा। फिर संस्कृत हेतु आपको क्या पढ़ना है, एक जातक कथा पढ़ लेना है, सुभाषित रत्नानि पढ़ लेना है, और दोस्तों आपको संस्कृत भाषाया महत्वम, इसमें से लगभग हर साल पूछा जाता है, तो ये वाला आपको जरूर पढ़ लेना है। फिर पंचशील सिद्धांता, ये वाला भी पढ़ लेना है, काफ़ी ज़्यादा बार पूछा गया है। फिर संधि में देखते हैं, संधि में आपको क्या वैसे ऑप्शनल आएगा तो इसको बहुत ज़्यादा मतलब ध्यान दीजिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा उतना मत दीजिएगा जो आप यहाँ पे ज़्यादा नंबर वाले में दीजिए, जैसे दीर्घ गुण यड़, इन्हीं तीन संधि में से आपका फंस जाएगा। शब्द रूप आत्मा और नामन का जरूर तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि दो नंबर ये दे के जाएगा, ठीक है। रस, श्रृंगार रस, करुण रस, वीर रस, ये तीन तैयार कर लीजिएगा, इन्हीं तीनों में से फंस जाएगा। नेक्स्ट है अलंकार में आपको तैयार क्या करना है, यमक, रूपक, उत्प्रेक्षा, उपमा, ये आपको चार तैयार कर लेने हैं, इसमें से जरूर से जरूर फंस फंस जाएगा, ठीक है, ठीक है। और छंद में आपको क्या क्या पढ़ लेना है, चौपाई, दोहा, सोरठा, ये तीन आपको पढ़ लेने होंगे, ठीक है, चौपाई, दोहा और सोरठा, ठीक है। पत्र में आपको क्या क्या पढ़ना है, बैंक से किसी व्यवसाय के लिए ऋण प्राप्त करने के लिए आवेदन पत्र, जैसे आपको बैंक से कोई व्यवसाय के लिए आपको ऋण आवेदन प्राप्त करना है, ये वाला मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, तो आपको एक बार देख लेना। अपने नगर या गांव की सफाई हेतु संबंधित अधिकारी को प्रार्थना पत्र, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि नब्बे परसेंट चांस है कि यही आ सकता है, ठीक है, तो तैयार कर लीजिएगा इसे। निबंध में आपको कौन कौन सा, भ्रष्टाचार, विज्ञान, आतंकवाद, प्रदूषण, हंड्रेड परसेंट चारों में से फंसी जाएगा, तो पर्यावरण एक, एक पढ़ लीजिएगा, ये चारों में से हंड्रेड परसेंट आपका फंसे, जे हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इन्हीं चारों में से आएगा। तो बस दोस्तों आज का ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही था, बाकी इसका पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, तो चैनल को ज्वाइन होइए और उसे यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।